दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप bandhan bank se Home loan lena chahte hain, home loan की बात कर रहा हूं, तो क्या-क्या क्राइटेरिया रहने वाला है, यानी क्या कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, कितनी एज होनी चाहिए, यानी पूरा detail A to Z detail आपको दूंगा। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो आपको सारा डिटेल पता चल जाएगा home loan से रिलेटेड। और इसके बाद आप किसी भी बैंक में अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो भी डिटेल मैं इसमें बताऊंगा बाकी बैंकों में भी सेम ही रहता है, थोड़ा बहुत एक दो परसेंट चेंज रहता है, बट यहाँ से आपको पूरा इंटरफेस पता चल जाएगा कि अगर home loan लेना है तो क्या-क्या प्रोसेस फॉलो करना होता है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए, उम्र कितनी होनी चाहिए, सारा डिटेल। तो चलिए जान लेते हैं। तो दोस्तों, ये सारा डिटेल मैं यहाँ पे बैंक बाजार डॉट कॉम के वेबसाइट से बता रहा हूँ, जो कि एक ट्रस्टेड वेबसाइट है। यहाँ पे देख सकते हैं Bandhan bank home loan eligibility criteria. सबसे पहले हम बात करें एज का, तो अगर आप home loan के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपका एज तेईस साल से लेके पैंसठ साल के बीच में होना चाहिए, तेईस साल से कम नहीं होना चाहिए और साथ ही साथ पैंसठ साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसके बाद टाइप ऑफ एम्प्लॉयमेंट की बात करें तो सैलरीड या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड होने चाहिए। आप किसी कंपनी में काम करने वाले होने चाहिए, यानी पैसे कमाने वाले, या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड जैसे कि कोई ऑनलाइन जॉब या फिर ऑफलाइन जॉब या फिर कोई बिजनेस होना चाहिए, यानी आप स-, कुछ ना कुछ कमाने वाले व्यक्ति होने चाहिए। ऐसा नहीं कि आपके पास इनकम का कोई भी सोर्स नहीं है, आपके पास एक ना एक इनकम का सोर्स होना चाहिए, तभी आपको एक लोन मिलेगा। तीसरे नंबर पे आती है नेशनलिटी, यानी आप इंडियन नेशनलिटी यानी इंडिया के रहने वाले होने चाहिए, तभी आपको यहाँ पे लोन मिलेगा। अब हम बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट में, तो अगर आप सैलरीड हैं यानी आप किसी कंपनी में काम करते हैं, आपको सैलरी मिलती है, तब आपको क्या-क्या देना पड़ेगा। आइडेंटिटी प्रूफ एक देना पड़ेगा, रेसिडेंट एड्रेस प्रूफ एक, लास्ट तीन मंथ का सैलरी स्लिप, लास्ट छः मंथ का bank statement, existing loan repayment detail, property related document. अब बात करते हैं, ये तो सारा मैंने बता दिया, एक एक बारे में बात करते हैं। आइडेंटिटी प्रूफ यानी आपका कोई भी एक आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए, जैसे कि पैन कार्ड हो गया, रेसिडेंट एड्रेस प्रूफ यानी जैसे आधार कार्ड, लास्ट तीन मंथ सैलरी स्लिप यानी जो भी सैलरी आपको मिलता है उसका स्लिप, छः महीने का स्टेटमेंट बैंक का। उसके बाद पहले से अगर कोई लोन आपने लिया है तो उसका रिपेमेंट का प्रूफ आपको देना पड़ेगा कि हमने पहले से सब कुछ चुका रखा है। उसके बाद प्रॉपर्टी रिटेल, रिलेटेड डॉक्यूमेंट भी आपको यहाँ पे देना होगा, ताकि जैसे मान लीजिए आपने पचास लाख का लोन ले लिया, फिर अगर आप नहीं चुकाते तो कैसे पैसा रिकवर करेंगे, वो देखेंगे कि हाँ आपके पास पचास लाख का प्रॉपर्टी है या कुछ है, तो वो आपको देना पड़ेगा। उसके बाद बात करें यहाँ पे फॉर सेल्फ एम्प्लॉयड, यानी अगर आपका कोई बिजनेस है ऑनलाइन ऑफलाइन कोई भी, तो उसके लिए क्या चाहिए, पहला यहाँ पे आइडेंटिटी प्रूफ, आइडेंटिटी प्रूफ में पैन कार्ड चल सकता है। उसके बाद रेसिडेंट यानी एड्रेस प्रूफ, आधार कार्ड दे दीजिए, पहचान पत्र दीजिए, ड्राइविंग लाइसेंस दीजिए। उसके बाद लास्ट छः मंथ बैंक स्टेटमेंट, पिछले छः महीने का बैंक स्टेटमेंट देना पड़ेगा जहाँ पे आप पैसे रिसीव करते हैं यानी लेन देन करते हैं। उसके बाद यहाँ पे बिजनेस डिटेल, बिजनेस डिटेल दीजिए अपना कि आपका क्या बिजनेस है, कौन सा बिजनेस है, सब कुछ डिटेल। उसके बाद यहाँ पे एग्जिस्टिंग लोन रिपेमेंट डिटेल, यानी अगर पहले से कोई लोन है तो उसका यहाँ पे आपको प्रूफ देना पड़ेगा कि आपने दे दिया है, कैसे दिया है, पूरा डिटेल यहाँ पे देना पड़ेगा। तो दोस्तों ये जो मैंने डिटेल आपको बताया, जो रिक्वायरमेंट मैंने बताया, इस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर अगर आप आते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट बंधन बैंक से लोन मिल सकता है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, लेकिन इस वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, उसका जवाब मैं ज़रूर दूंगा। और लोन से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो आप किसी भी वीडियो में या फिर इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपका जवाब ज़रूर दूंगा। अभी के लिए इतना ही, thank you for watching.